जादू तेरी नजर दोस्तों आज मैं सीता के लिए ये बड़िया सा घिप्ट लेकर आया हूँ जिसका मैजिक मैं आप लोगों को भी दिखाऊंगा और सिखाऊंगा चलिए चलते हैं दरवाजा खोलते हैं श सीता ओषिती ये देखो मैं तुमारे लिए ये डीत लेकाँ हूँ सीता ओषिता ये देखो मुझे अच्छी गीफ्ट चाहिए बोली थे न 누ी तो ये मैंने तुमारे लिए अच्छी गीफ्ट लेकर आया हूँ आप भी देखिए मित्रों तुमने तो यह मैंने तुमारे लिए अच्छी गीफ्त लेकर आया हूं आप भी देखिए मित्रों यह पीछे से ऐसे स्टेंड है और आगे की तरफ में ऐसे एक दो तीन चार पांच छे घड़िया हैं और इसमें हार नेकलेश भी रखने को हो जाएगा सीता यह लो तुमारे यह एक घड़ी यह पकड़ो है ना बढ़िया कमाल का घड़ी में इसको रखने जा रहे हो अच्छा ठीक है ठीक है तो मित्रों अभी यह देखो एक घड़ी मिली नहीं कि वह रखने चली गई एक और घड़ी पकड़ो और चुपा के रख रही है ताकि फिर बाद में वाप अब लाष्ट में एक घड़ी बची है इसको हमने ऐसे निकाल लिया यह सिर्फ एक घड़ी बची है इसका मैजिक दिखाता हूं लेकिन शिता अगे यह भी शिता ले जाएगी तो मित्रों यहाँ पर खाली है तो इसको भी रख्याओ तो अभी एक भी घड़ी नहीं है एक तो तीन चार-पांच्छे के च्छे घड़ी सीथा रख आ गई है तो मीत्रों पहले तो इनको मैजिक दिखाना था तो यह घड़ी सीथा ले गई तो अब कैसे मैजिक दिखाएंगे तो जादुगारवना उसको वापस लियाओ अच्छा वापस लियाओ तो मित्रों चलते ह तानी तुरा नशदीक से लेना कारा और मैंशडीक से लोह के वान टू थी जादु मेजिक ऐसे ऐसे गूमाते हैं यहां खाली हाथ दिखाते हैं और ऐसे घूमाते हैं सबसे पहले इस जगे ने ऐसे एसे करते हैं और ऐसे करके घड़ी को निकाल देते हैं फिर यहां पर हमने ऐसे घड़ी को लगा दिया एक ही घड़ी आई है फिर दूसरी जगे में यहां पर ऐसे करते हैं ऐसे यह देखो दूसरी घड़ी भी ऐसे आ गई है दो घड़ी बन गई है फिर इसके बाद में इस जगे में ऐसे क करते हैं यह आ गई यहां पर हमने रख दिया और ऐसे करो यूं करो ऐसे करो यूं वान टू थ्री मैजिक आजा घड़ी अभी भी नहीं आई ऐसे गिली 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 चूँ यह देखो फिर से घड़ी आ गई इसके लिए लंबा बहाँ वाला पकड़ने की कोई जरूरत नहीं आप बन्यान भी पकड़ोगे तब भी होगा ऐसे करो फिर यूं करके ऐसे करके फिर घड़ी निकाल दो इसको भी टांग दिया यह मैजिक है सिता ने लेड़िया तो ला दिया है एक घड़ी और लाना बाकि है यूं करेंगे जादू मैजी गिली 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 चूँ और इसको भी यहां रख देंगे मित्रों तो कैसा लगा आज का मजेदार इंट्रेस्टिंग मैजिक आइटम आप लोगों को जरूर अच्छा लगा होगा मित्रों तो अगर मैजिक अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंट को ऐसे कैसे रखना है इस पूरे घड़ी को ऐसे रखना है आप रखो ऑके ओके तो ऐसा मजेदार मैजिक है मित्रों वीडियो में बने रही है आपको यह आइटम भी हम सिखा देंगे मित्रों जादू का कोई भी समान चाइए तो यहां पर बहुत सारा मैजिक आइटम आप जादूगरबन के नाम और दाम कमा सकते हैं जादू का सेटिफिकेट भी हमारे पास में है जो कि आपको बहुत काम आएगा कहीं भी मैजिक सो दिखाने का टाइम में यह देखिए जादू का सेटिफिकेट है यहां पे आपका फोटो लगेगा इस टेम उस टेम सब लगेगा तो यह है परमार पत्र भी है और कोड भी है टोपी भी है कुछ भी समान मंगाईएगा आपको जरूर मिलेगी चलिए इस आइटम को सीख लेते हैं मीत्रों तो ध्यान से इसको देखिए चलिए आज का मजेदार मैजिक आप लोगों को सिखाते हैं क्योंकि हर कोई मैजिक का वीडियो पूरा देखता भी नहीं है और सीख भी नहीं सकता है जादू में जिसको इंट्रेस होता है वही तो वीडियो पूरा देखता है वही सीखता है जैसे कि आप हो हर कोई तो पूरा वीडियो देखता नहीं है तो इसको सीखने के लिए ध्यान से देखिएगा सीथा जो छे घड़ी तुम ले गएते उसको वापस लाओ दर्सकों को सिखाना है न तो दर्सकों को एक एक करके हम इसका पूरी डिटेल समझा देते हैं मित्रों तो यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे घड़ी आपको दिखाई दे रहे हैं थोड़ा नजदीक से खीचना गो यह घड़ी प्लास्टिक का है और यह छे घड़ी मेटल का है इसके पीछे में लोहा लगी हुई है इसके पीछे में लोहा लगी हुई है ठीके मीत्रों और हमारे हाथ में एक मैंगनेट है यह मैंगनेट ऐसे अंगूठी में ऐसे लगा थे ऐसे करके यह ठीके मीत्रों ऐसे अंगूठी लगाते हैं यूँ करके तो अब इसमें सारा रहस्य क्या है सबसे पहले तो इस घड़ी को हमें इस फ्रेम के अंदर में थोड़ा नजदीक से खीचना ऐसे करके रख लेना है एक एक करके यह दिखाई नहीं देगी लगेगी कि खाली है एक दो की दीन मेटल वाले को रखना है प्लास्टिक वाले को नहीं रखना guess ऐसे करके यह ऐसे रख देना है हलके से यह ऐसे हलके से रख देना है थाइट हो तो फिर दूबारा निकाल के एगा ठीक है तोική कभी कभी precise हुझाए तो ठोड़ी घ्ली होनी चाहिए इसके ऊपर में बाग टिन ये देखो ऐसे तो ये देखो ऐसे ये देखो और ये देखो ऐसे लटका देनी है तो सबसे पहले आपके stage में इस position पे होगा ऐसे दिखाएं ऐसे दिखाएं ये फिर उसके मेंगनेट को न आप यहां पे ऐसे करके भनेट से जिए गाव में लगाने वाला वेंडे जाता ना उसके अंदर भी होगा तब भी काम कर थी नई तो ऐसा बनाएंगे 150 में सोने की दुकान में जाईए पितल का बना दे बोलके 100 रुपए दिजिए एकी दिन में बना के आपको देगा चांदी का बनाना हो तो 200 लग जाएगा हम आपको शिरीफ पत्थर भेजेंगे जो पत्थर ही इसमें में काम करती है जैसे कि मैंने य भी तीता को रख पकड़ाया ओ लेके चली गई इसमें आप ऐसा भी कर सकते हो एसे खोल लो ऐसे एक अकंगर करके यूं करके ऐसे करके न्यूं करके आसे दिखा सकते हैंbar करके का ऐसे मैजिक का बैग होता है ना आपके पास घोला उस जोले में आपको सबके सामने बोल देनाहाएं कि बन्ड कर देना है जयसे कि यहां पर है अध्य गश्व करने जाते हैесяm तो आपको बोलना है यह मैजिक करो उसको वापिस लाता हूं यह देखिए बोलके इस मेलनेट से कहीं भी तच करो जो निकालना हो आपको वहीं पर तच करिएगा जैसे कि यह किया और ऐसे करके यहीं पर लगा दिया यह किया फिर ऐसे करके यहां पर ऐसे लगा दिया ऐसे ऐसे किया फिर ऐसे करके यहां पर ऐसे लगा दिया है ऐसे किया फिर ऐसे करके यूं करके यूं रख देना है तो यह था magic tricks मित्रों ऐसे आप खुद भी अमूठी बनाओगे तो उससे भी इस परकार से हो जाएगी हम आपको पत्फर भेज देंगे ऐसे अंदर में है तो आपको ऐसे करके यूं यूं करो और यूं करके ऐसे निकाल देना है और यह एसे रख देना है यह आसान है देखने में और करने में भले ही मुश्किल जैसा लगे लेकिन बहुत आसान trick है और वियाईपी magic है तो इसका दाम इस समय में आपको पड़ेगी दो हजार रुपए ठीके मी तो दो हजार रुपए में कोस्टेल चार सहित आपके घर में पहुंच जाएगी आने वाले समय में इसका रेक कम हो गया तो कम में भी मिल सकती है बढ़ गया तो थोड़ा एक दो सो ज्यादा भी लग सकता इस समय आपको मिलेगी दो हजार रुपए में आपको पत्थर मिलेगी ऐसी वाली पत्थर तीके इस पत्थर को आप ऐसे अमूठी में बना लीजिएगा या फिर बेंडिट लगा लीजिएगा तो इससे कई सारे मैजिक होंगे जैसे घरी को रोकना टेबल उड़ाना सिक्ता लाइब करना तो बना लिख लिजिएगा केमरा से फोटो खीच के इस नंबर पर वाट्शाप कर दीजेगा हम आपके बताएं पते पर समान भेज देंगे आपको अकाउंट नंबर देंगे और उसमें पहले पैसे डालने पड़ेंगे तभी हम समान भेजेंगे और और किया हुआ समान जरूर मिल मिलेगी 100% मिलेगी यह मत सुचना की मिलेगी की नहीं आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ है तो आज के वीडियो से चलते हैं अभी तक लाइक न किया हो तो एक लाइक आप कर दीजिए क्योंकि आपके लिए हमने भी बहुत मेहनत किया है तो आज के वीडियो से चलते हैं नमस्कार थेंक यू बाई बाई